Importance of pet animals in our households. CBSE के जो क्लास 10 के बच्चे हैं वो इस वीडियो को ध्यान से सुनना और readlearnexcel.com पे जाके इस क्वेश्चन को आप सोल्व करना। एग्जाम में इस प्रकार के क्वेश्चन आते हैं और इस क्वेश्चन के माध्यम से the importance of pet animal in our households, हमारे घरों में पेट एनिमल्स के महत्व के बारे में। Using the story of triumph of surgery, triumph of surgery की कहानी का प्रयोग करते हुए what lesson can a pet lover learn to properly care for their animals. एक पेट लवर, पालतू जानवरों का जो लवर है, वो इस लेसन से, ए ट्रायम्फ ऑफ सर्जरी से क्या क्या सबक सीख सकता है और किस प्रकार अपने पेट एनिमल्स की देखभाल अच्छी तरह से कर सकता है। वैसी कोई भी लापरवाही उसको नहीं बरतनी चाहिए जो मिसेस पेम्फ्री ने ट्रिकी के साथ जो ना किया। सबसे पहला जो लेसन है वो हम क्या सीखते हैं, importance of pet animals in our house. क्या महत्व है पेट एनिमल्स हमारे घरों में एक क्रूशियल रोल अदा करते हैं, जो हमें एक कंपेनियनशिप देते हैं, यानी हमारा साथ देते हैं, हमें अकेलापन महसूस नहीं होने देते। इमोशनल सपोर्ट, दूसरी जो हमें उनसे मिलती है वो इमोशनल सपोर्ट, खासकर जब आप घर में अकेले हैं, अगर आपके पास कोई पेट एनिमल है तो you don't feel alienated, you don't feel isolated, आप अलग थलग महसूस नहीं करते हैं। आप अपने मान लो आपके पास डॉग है या कैट है तो वह आपको अलग थलग महसूस नहीं होने देता। और इवन हेल्थ बेनिफिट्स, जिससे अगर आपका मेंटल स्टेटस ठीक रहेगा, आपका दिमागी संतुलन सही रहेगा, तो उससे आपको हेल्थ में भी बेनिफिट्स मिलते हैं। और सबसे जो महत्वपूर्ण बात है कि पेट एनिमल्स का लव हमेशा अनकंडीशनल होता है, कोई शर्त नहीं होती। इंसान प्रेम करने में शर्त लगा सकता है कि ये होना चाहिए, ये होना चाहिए, लेकिन पेट एनिमल का लव प्योर, पॉश और अनकंडीशनल होता है। वो आपके मन से stress, tension, anxiety, fatigue, alienation, इन सब चीजों को दूर करता है without demanding anything in back. वापसी किसी प्रकार की कोई डिमांड नहीं करता वो। इस प्रकार लेकिन साथ साथ आपको अगर आपके पास पेट एनिमल है तो आपकी कुछ सिग्निफिकेंट रिस्पॉन्सिबिलिटीज बनती हैं, आपकी कुछ जिम्मेवारियां भी बनती हैं। ये नहीं कि आपने कोई भी एनिमल पाल लिया एक बार शौक शौक में, और उसके लिए बहुत ही केयर की आवश्यकता होती है। ऐसा ना हो कि आपके पास सुविधा तो सारी हो, मिसेस पेम्फ्री की तरह बहुत अमीर भी हो, आप उसके साथ बेड भी ला सकते हैं, उसके टॉयज भी ला सकते हैं, उसको खाने का भी दे सकते हैं, उसका गद्दा भी बिछा सकते हैं, उसकी ड्रेस भी ला सकते हैं, लेकिन उसकी देखभाल करने के लिए मिसेस पेम्फ्री वाला एटीट्यूड नहीं होना चाहिए। तो सबसे महत्वपूर्ण है जो हम इस कहानी से सीखते हैं कि मिसेस पेम्फ्री जो एक अमीर औरत है, वो वैसे तो उसको बहुत ही पैम्पर्ड एक वर्ड होता है जो एक्सेस लव, ज्यादा प्रेम करती है, लेकिन उस एक्सेस लव में वो ये भूल जाती है कि जो डॉग है ट्रिकी, वो बीमार हो जाता है, बहुत खाना खिलाती है उसको, वो केयर करना, उसका ध्यान रखना, उसको ट्रेनिंग नहीं है। इसलिए पेट लवर को चाहिए कि मिसेस पेम्फ्री की तरह ना होते हुए A Triumph of Surgery से जेम्स हैरियट के माध्यम से ये सबक सीखना चाहिए कि पेट एनिमल्स की देखभाल कैसे करते हैं। ठीक है, एक तो सबक ये है हमारा। दूसरा कि बैलेंस डाइट और न्यूट्रिशन, हमें अपने पेट एनिमल्स की बैलेंस डाइट और उसमें जो ना संतुलित आहार और उसके पोषण का ध्यान रखना चाहिए। ये हर एक इंसान के लिए तो संभव नहीं है कि उसको मालूम हो, वो डाइटिशियन नहीं है, न्यूट्रिशियन नहीं है कि उसको मालूम हो कितना देना है, कैसे देना है, कौन कौन सी चीज देना है। इसलिए it is advisable to visit a vet। Vet के पास जाइए और उनसे आप एडवाइस लीजिए और उस प्रकार फॉलो कीजिए ताकि आप उसको बैलेंस डाइट और न्यूट्रिशन दे सकें। दूसरा, रेगुलर एक्सरसाइज। कोई भी पेट एनिमल है वो लेजी हो जाता है, घर में खा खा के ओबेसिटी, मोटापा आ जाता है, उसके लीवर पर इफेक्ट पड़ता है, वो आइसोलेशन भी महसूस करता है। आप भी ध्यान ना दें, उसको बाहर घुमा के भी ना लाएं, और उसका जो गैंग है बाहर, जैसे डॉग है, कभी कभी उनमें भी उसको ओपन छोड़ना चाहिए, नेचुरल वे में छोड़ना चाहिए, और उसको नियमित व्यायाम जो ना एक्सरसाइज उसकी करानी बहुत जरूरी है। डॉग्स खासकर इन पर्टिकुलर डेली वॉक्स उनको जरूरी है। Play time to stay fit, खेलने का समय भी उनको फिट रहने के लिए देना पड़ेगा। आपके पास टाइम इसके लिए होना चाहिए।
कैट जो ना, जैसे कैट खासकर मान लो कैट है तो उसको इंटरेक्टिव टॉयज चाहिए, एक्टिविटी चाहिए जिससे वो हंटिंग उसकी इंस्टिंक्ट बनी रहे। तीसरी जो खास शिक्षा, प्रोफेशनल वेटनरी केयर। जब भी वो आपको लगे कि कुछ अजीब उसमें बिहेवियर आ रहा है, Mrs Pumphrey relied on doctor Herriot expertise. जिस प्रकार मिसेस पेम्फ्री ने डॉक्टर हैरियट की एक्सपर्टाइज को यूज करके ट्रिकी की हेल्थ को ठीक किया, क्योंकि वो उसको खुद मालूम नहीं था। इसलिए जब भी आपको लगे कि आपका पेट एनिमल कुछ और सिम्टम्स उसमें दिखाई दे रहे हैं, तभी आप वेट के पास विजिट करें। और इंटेलिजेंस यानी ज्यादा उसको want to spoil pets with treats and affection, अपने ज्यादा अफेक्शन से बचाएं। ट्रेनिंग जरूरी है, शिक्षा जरूरी है, लेकिन ज्यादा लव करने का मतलब ये नहीं है कि आप उसको खिलाने पिलाने में ही उसको मोटा कर दें, ठीक है। और पेट की जरूरतों को समझना भी बहुत जरूरी है। किसी भी पेट एनिमल को पालने के लिए आपको ट्रेनिंग की भी आवश्यकता होती है। क्यों? आमतौर पर हमें इन बातों का ज्ञान नहीं होता कि कैसे पेट एनिमल की देखभाल करती है, क्या क्या उसकी रिक्वायरमेंट्स हैं, क्या वो चाहते हैं। तो वो ट्रेनिंग भी हमें थोड़ी बहुत ले लेनी चाहिए ताकि हम उन पे अच्छी तरह ध्यान दे सकें, ठीक है। और जो ना पेट एनिमल्स को कई बार जो ना स्टिमुलेशन और जो ना मानसिक उत्तेजना भी हो जाती है, सामाजिक संपर्क भी चाहिए उसको, अपने प्रजाति में कभी कभी उसको घुमा के भी लाना चाहिए। तो कुल मिला के हम जो ना Triumph of Surgery का प्रयोग करते हुए, इस चैप्टर को यूज करते हुए हम पालतू जानवरों के जो भी मालिक हैं, ओनर्स हैं, उनको और इंटेलिजेंस से बचना चाहिए और प्रॉपर जो ना पेट केयर की नॉलेज उनको होनी चाहिए। अदरवाइज ट्रिकी की तरह मिसेस पेम्फ्री के जो अत्यधिक प्रेम ने, उसके अत्यधिक लगाव ने उसको बीमार कर दिया था, आपका भी पेट एनिमल वैसे ही ट्रिकी की भांति बीमार हो सकता है। इसलिए आप जब भी कोई जानवर पाले, आप डिटरमाइंड हो, आपके अंदर डिटर्मिनेशन होनी चाहिए, ट्रेनिंग भी आपको होनी चाहिए, डॉक्टर की सलाह भी आपने लेनी चाहिए, उस पर पैसा भी खर्च होगा, फाइनेंस भी मैटर करेगा। ये सब चीजों का ध्यान रखते हैं। अगर आपके पास ये सब चीजों की कैपेबिलिटी है, आप ये सब कर सकते हैं, तो ही कोई पेट एनिमल पाले, अदरवाइज कोई आवश्यकता नहीं है। तो आज के इस लेसन में हमें यही जरूरी है था कि अगर आप पालतू पशु अपने घर में रखते हैं, लवर्स हैं पेट एनिमल्स के, तो इन बातों पर ध्यान जरूर देंगे। अगर आपको मेरी बातें समझ में आई हो तो कमेंट बॉक्स में जरूर कमेंट कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, क्योंकि ऐसी अच्छी अच्छी बातें सिर्फ principal sir YouTube channel पर ही मिलते हैं, जिसमें प्रेजेंटेशन के साथ साथ आपको जो है ना इमेजेस के साथ, मूवीज के साथ, पिक्चर्स के साथ, थीम के साथ अलग अलग प्रकार से चीजों को एक्सप्लेन किया जाता है। So thank you very much for being with us. Bye bye, see you in next video.